हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप? आशा करती हूँ सब लोग अच्छे होंगे। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आप पीरियड्स के दौरान रिलेशन रखते हैं या संबंध बनाते हैं विदाउट प्रोटेक्शन तो क्या आप प्रेग्नेंट हो सकते हैं या नहीं हो सकते हैं। महिलाओं के मन में काफ़ी डाउट्स रहते हैं इस चीज़ को लेकर के कि हम हमारी ब्लीडिंग सिर्फ तीन दिन हुई और हमने पाँचवें दिन में या चौथे दिन में रिलेशन बना लिया, तो क्या हम इस टाइम प्रेग्नेंट हो सकते हैं, क्या ऐसा चांस रहता है? तो इसी के बारे में आज हम डिटेल में जानेंगे। देखिए, अगर आपकी पीरियड साइकिल काफ़ी शॉर्ट है, यानी कि आपकी पीरियड साइकिल बाईस दिन की है या चौबीस दिन की है, तो ऐसे में अगर आप पीरियड्स के दौरान रिलेशन रखते हैं तो काफ़ी हद तक चांस है कि आप प्रेग्नेंट हो सकते हैं, क्योंकि अगर आपकी पीरियड साइकिल शॉर्ट रहेगी तो आपका ओवुलेशन भी जल्दी हो जाएगा। अभी अगर आपने रिलेशन रखा, यानी कि कई फीमेल्स को ओनली ब्लीडिंग थ्री डेज़ होती है, किसी को फोर डेज़ होती है, फाइव डेज़ में बिल्कुल ब्लीडिंग स्टॉप हो जाती है। तो कई लोग पीरियड के पाँचवें दिन भी रिलेशन बना सकते हैं, छठे सातवें दिन भी रिलेशन बना सकते हैं। तो ऐसे में अगर आपकी पीरियड साइकिल ट्वेंटी टू डेज़ की है तो आपका ओवुलेशन तकरीबन पीरियड के आठवें दिन हो जाएगा, यानी कि अंडा आपका पीरियड के आठवें दिन निकल सकता है। अगर आप पीरियड के पाँचवें दिन संबंध बनाते हैं तो आपका जो स्पर्म है वो फीमेल के अंदर यानी कि यूट्रस में रहेगा। अभी फीमेल की आ, की यूट्रस के अंदर स्पर्म को जाने के बाद में वो चार से पाँच दिन तक जिंदा रह सकता है। तो अगर आपने पीरियड के पाँचवें दिन रिलेशन बनाया है तो पाँच, छः, सात, आठ या नौ, अगर आप पीरियड के पाँचवें दिन एक बार भी रिलेशन बना लेते हैं और अगर आपका एक पीरियड के आठवें दिन रिलीज हुआ तो आपका स्पर्म नौवें दिन तक यूट्रस में है। अगर वो आठवें दिन या नौवें दिन भी निकलता है तो काफ़ी हद तक चांस है कि महिला गर्भवती हो सकती है। तो अगर आप पीरियड के इतने जल्दी दिनों में भी अगर आप रिलेशन बनाते हैं तो आप प्रोटेक्शन का यूज़ करें। अगर आपकी पीरियड साइकिल चौबीस दिन की है तब भी अगर आप पीरियड के छठे सातवें दिन रिलेशन रख लेते तब भी कंसीव होने का चांस ज़्यादा होता है। तो आपको अपनी पीरियड साइकिल पे ध्यान देना चाहिए कि हमारी पीरियड साइकिल कितने डेज़ की है, उसके अकॉर्डिंग आप आसानी से अपने ओवुलेशन डेज को ट्रैक कर पाते हैं, अपनी फर्टाइल विंडो क्या है। अगर आप प्रेग्नेंट होना चाहती है तो आप पूरे मंथ में कभी भी रिलेशन बनाएं, पर एक चीज़ का ध्यान रखें कि हमारी फर्टाइल विंडो क्या है, उसी को ज़्यादा टारगेट करें। फर्टाइल विंडो में आप एक दिन छोड़ के एक दिन रिलेशन को मेंटेन करें तो चाहेंगे कि, कि आपको इसी मंथ खुशखबरी मिल जाए। और अगर आप लोगों को बच्चा नहीं चाहिए तो आप अपनी फर्टाइल विंडो में दूर रहे, दूरी बना के रखे। और अगर फर्टाइल विंडो में आप लोग साथ में रहते हैं तो आप प्रोटेक्शन का यूज़ करिए ताकि आप अनवांटेड प्रेगनेंसी से बच सकते हैं। क्योंकि अनवांटेड प्रेगनेंसी हो जाती है महिला को तो बहुत प्रॉब्लम हो जाती है, यानी कि महिलाएं जब नहीं चाहती कि मुझे बच्चा हो, ऐसे में अधिकतर प्रेगनेंसी रुक जाती है। जब हम चाहते हैं कि हमें इसी मंथ प्रेगनेंसी हो जाए तो ऐसे में बहुत कम फीमेल्स के <laughs> नसीब में ऐसा होता है कि वो एक ही मंथ में प्रेग्नेंट हो जाए। कई बार चार छः महीने एक साल भी लग जाता है प्रेगनेंसी कंसीव होने में। तो आशा करती हूँ कि मैं इस वीडियो के माध्यम से क्लियर कर पाई हूँ कि पीरियड्स के दौरान रिलेशन रखने से भी महिला प्रेग्नेंट हो सकती है। लोगों के मन में सिर्फ एक ही भ्रम होता है कि इसका एक तो चौदह दिन निकलेगा, सोलहवें दिन निकलेगा, पर अगर इनकी पीरियड साइकिल शॉर्ट है, बीस दिन की है, बाईस दिन की है या चौबीस दिन की है, तो ऐसे में अगर आप पीरियड्स के जस्ट बाद के दिनों में रिलेशन मेंटेन करते हैं, यानी कि पीरियड के छठे दिन, सातवें दिन, दसवें दिन, तो महिला प्रेग्नेंट हो सकती है। तो इन चीज़ों का ध्यान रखें। और आज जब भी आपका रिलेशन होता है, पेशेंट के मन में सबसे बड़ी टेंशन यही होती है कि क्या आ, हमने आज रिलेशन बनाया है, क्या इनको कंसीव हो गया, हम चार दिन बाद प्रेगनेंसी टेस्ट कर ले तो उसका रिजल्ट क्या आएगा। तो आपने जब भी रिलेशन बनाया है आप उसके दो हफ्ते के बाद में प्रेगनेंसी टेस्ट करके देख सकते हैं, क्योंकि इम्प्लांटेशन होने में कम से कम चार से पाँच दिन या सात दिन भी लग जाते हैं, क्योंकि एग और स्पर्म मिलता है, फर्टिलाइजेशन होता है, उसके बाद में इम्प्लांटेशन होता है। तो ये सारे प्रोसीजर में कम से कम एक हफ्ता आप मान के चलिए। जब इम्प्लांटेशन हो जाता है तो उसके बाद में बेबी की ग्रोथ होने लग जाती है। तो नॉर्मली हमारी बॉडी में बीटा एचसीजी हार्मोन्स का सिक्रेशन होना शुरू हो जाता है। ऐसे में अगर आपको ये टेंशन है कि हमें अनवांटेड प्रेगनेंसी हो गई या नहीं होनी चाहिए, तो आप रिलेशन के दो हफ्ते के बाद में अगर प्रेगनेंसी टेस्ट करके देखते हैं तो हो सकता है कि आपको ये कंफर्म हो जाए कि आपकी जो फीमेल है वो प्रेग्नेंट हुई है या नहीं हुई है। बट फिर भी आपको पीरियड मिस होने का वेट तो करना ही चाहिए। अगर पीरियड मिस होता है तो उसके दूसरे दिन आप प्रेगनेंसी टेस्ट कर ले तो वो आपको सबसे बेस्ट रिजल्ट मिल जाएगा। पर कई लोगों को जल्दी होती है, इसलिए आप रिलेशन के दो हफ्ते के बाद में करके देखेंगे तब भी आपको रिजल्ट एक्यूरेट मिल सकता है। ये वीडियो देखते समय आपके मन में कोई भी सवाल हो तो कमेंट्स करके आप हमसे पूछ सकते हैं। धन्यवाद।